उधारन चार प्रश्ण एक वृत्तिय मैदान की त्रिज्या 35 मीटर है एक लड़का उसकी चारों और 5 किलो मीटर प्रति घंटा की चाल से 10 चक्कर कितनी देर में लगा सकेगा इस प्रश्ण में एक वृत्तिय मैदान की त्रिज्या दी गई है 35 मीटर एक वृत्तिय मैदान की त्रिज्या है 35 मीटर यदि एक लड़का उसके चारों और 5 किलो मीटर प्रति घंटा की चाल से 10 चक्कर लगा रहा है तो हमें यह ग्याद करना है कि उसे 10 चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा इसके लिए हम सबसे पहले उसके द्वारा 10 चक्कर में लगाए गई दूरी ग्याद कर लेते हैं क्यूंकि चाल बराबर होता है दूरी बटे समय यदि हम दूरी ग्याद कर ले और चाल हमारे पास प्रश्ण में दी गई है तो हम उसके द्वारा चकर कातने में लगाए गई समय का पता लगा सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि उस लड़के ने एक चक्कर में कितनी दूरी तै की एक चकर में लड़के द्वारा तै की गई दूरी कितनी होगी? वो होगी वृत्तिय मैदान की परिधी के बराबर परिधी और वृत्तिय मैदान की परिधी होगी 2πR जहां पर R का मान कितना है? 35 मीटर पाई का मान हम रख ले 2 गुणित 22 बटे 7 गुणित 35 पाई का मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ 2 गुणित 22 बटे 7 गुणित 35 इसे सरल कर ले तो हमें मिलेगा 7 एकम 7 7 पंचे 35 2 गुणित 22 गुणित 5 तो हमें प्राप्त हुआ है 220 मीटर लड़के द्वारा एक चक्कर में लगाई गई दूरी कितनी होगी? दो सो बीस तो अब हम ग्याद कर सकते हैं कि दस चक्कर में लड़के द्वारा तै की गई दूरी कितनी होगी वो? दस गुणित दो सो बीस मीटर याने की दो हजार दो सो मीटर इसे हम लिख सकते हैं दो दशमलों दो किलो मीटर लड़के द्वारा वृत्ती मैदान के चारोर चक्कर लगाने की चाल कितनी है? पांच किलो मीटर प्रती घंटा याने की वह हर एक घंटे में कितना चलता है? पांच किलो मीटर तो हम लिख सकते हैं की पांच किलो मीटर तै करने में लड़के को लगा समय कितना है? 60 मिनट एक घंटा याने की 60 मिनट तब एक किलो मीटर दूरी तै करने में लड़के को लगा समय कितना होगा? बराबर होगा 60 बटे 5 मिनट इसे हम थोड़ा सरल कर लें तो हमें मिलेगा 5 से काट लें इसे तो 12 मिनट इसलिए 2.2 किलो मीटर दूरी तै करने में लगा समय बराबर होगा 12 गोनित 2.2 याने हमें मिलेगा 26.4 मिनट इसे हम क्या कह सकते हैं? 26 मिनट और 24 सेकंड इस प्रकार लड़के द्वारा वृत्ती मैदान के 10 चक्कर लगाने में लगा समय है 26 मिनट और 24 सेकंड क्या हुआ है झाल